नमस्कार किसान भाईयों, स्वागत करते हैं आपके अपनी यूट्यूब चैनल किसान विकास के अंदर में, मैं स्वानु खान, आज बात करेंगे सेम की खेती की बारी में, सेम की खेती एक ऐसी फसल है, जो कम लागत में ज्यादा मुनाफ़ा देने वाली है, दोस्तों सेम की खेती जून महिने से स्टार्ड होती है, जो से तब सेप्तेमबर और अक्तुबर तक इसकी बुआई चलती है, दोस्तों आईए आप बात करते हैं, खेत की तैयारी के बारे में, खेत की तैयारी के लिए दो ट्राली, एक इकड़ में, गुबर का खाद, 50 केजी डी एपी, 20 केजी पोटास, और 20 केजी एसस्पी को मिक्स करके खेत में चलकाव करें, और गहरी जुताई करें, गहरी जुताई की बार, यदि आप बैट से खेती करना चाहते हैं, तो बैट की बनवाएं, जिसमें बैट से बैट की दूरी पाच फिट रखें चौण आई दो फिट रखें उचाई एक फिट रखें और यदि बिना बैट के करना चाहते हैं तो डारेट बॉहाई करें दोस्तो सेम की उन्नत किसमों मैं से बी आर सेम थ्री कल्यान पूर हाईम मेगा सेम इंडिका सेम जबाहर सेम और कासी हरीता ये कुछ सफल वैराइटी है इसकी दोस्तो एक एकड में बीच की मात्तरा जो रखें वो चार से पाच किलो के एबरिज में आता है बॉहाई करना इसे पहले बीच को उपचारत जरूर करें जिससे कीटों से फंगस से हमारी फसल पूरता सुरक्षत रहती है और पूरा वीच जर्मिलिसन होता है दोस्तो सेम की खेती में बीमारी ना के बराबर है इसमें बीमारी नहीं आती है और अगर आती है तो खलकी फलके डोच से केमिकल से यह इस परिकर के दूर हो जाती है दोस्तो सेम की खेती कम लावत में ज़्याद मुनाफ़ा देने वाली खेती है यह सभी प्रकार की मिट्टी में और सभी प्रकार की चेत्र में बातबड़ में होती है तोस्तो हम इसको ड्रिप के माद्यम से भी कर सकते हैं जो बेड़ पे ड्रिप लगाकर इसकी बुआई करें पुदी से पुदी की दूरी दो फट रखें और बीच को चार सेंटिमीटर गहराई पर बुआई करें दोस्तो बीमारी की बात करें तो बीमारी ना के बराबर है लेकिन फिर भी इसका स्प्रे करना चाहती है तो कार्मन नजिम्बैंको जे फंगी साइड चालिस ग्राम प्रतिपंप 15 लीटर में और प्रफैनोफोस साइप और मेतरिन को कॉंबिनेशन जो 44 परसेंट में आता है उसको 40 ग्राम 40 अमेल प्रति 15 लीटर पानी में मिलाकर इस्प्रे करें तो इल्ली से बगदर मच्छड से उपंगस से सुरक्षित रहेगा दोस्तो वीडियो अच्छे लगा हूँ तो लाइक करें चैनल को सब्सक्राइब करें अन्नवाद